बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं हाज़िर हूँ नई वीडियो के साथ। आज मैं आप लोगों को बनाना सिखा रही हूँ शामी के बर्गर। इसके लिए जो जो चीज़ें चाहिए होंगी वो मैं आप लोगों को साथ साथ बताती रहूँगी। आप लोग देख सकते हैं, मैं आप लोगों को चीज़ें बता देती हूँ। ये shami kabab है, आप लोगों को मैंने इसकी रेसिपी दे चुकी हुई हूँ। इसके अलावा मेरे पास मैंने बर्गर रखे हुए हैं, यानी कि बंद दो अदद की मैं आप लोगों को भी रेसिपी दे रही हूँ, वो मैं आप लोगों को साथ साथ चीज़ें भी बताती हूँ और दिखा भी रही हूँ। इसके अलावा जो जो चीज़ें चाहिए उसमें है नमक, नमक हस्बे ज़ायका जो कि अंडे में भी जाएगा और मायोनीज़ में भी जाएगा, वो भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। इसके अलावा मेरे पास है काली मिर्च, पिसी हुई मैंने काली मिर्च रखी है और अंडे हैं मेरे पास। इसके अलावा आप लोग देख सकते हैं सलाद के पत्ते जिनको मैंने वॉश करके रख लिया हुआ है। ये है मेरे पास बंद गोभी, बंद गोभी और सलाद के पत्ते मैंने इस तरह बारीक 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 काट लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। मैंने ज़्यादा बनाने हैं, मैं आप लोगों को दो की रेसिपी दे रही हूँ। मैंने इसलिए चीज़ें सारी इकट्ठी करके रख ली हुई हैं। ये देखिए, ये मेरे पास मायोनीज़ है, मायोनीज़ मैंने लिया है, एक बड़ी प्याली मायोनीज़ है, केचप है इसके लिए जो इस्तेमाल होगी। इसके अलावा ये मेरे पास चिकन है, चिकन को मैंने नमक डालकर उबाल लिया था और इसके इस तरह आप लोग देख सकते हैं छोटे छोटे मैंने पीस कर दिए हुए हैं। ये अंडे में जाएगा। मैं आप लोगों को सारी रेसिपी साथ साथ बताती रहूँगी। ये आप लोगों को मैंने इंग्रेडिएंट्स बता दिए हैं जिसमें shami kabab, बंद, अंडे, नमक, काली मिर्च, केचप, मायोनीज़, चिकन उबला हुआ, सलाद के पत्ते और साथ ही बंद गोभी का फूल। सबसे पहले ये आप लोग देख सकते हैं मायोनीज़ मैंने आप लोगों को बता दिया, एक बड़ी प्याली है मेरे पास। इसमें मैं नमक डालूंगी। ये देखिए नमक बिल्कुल थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, एक चौथाई चाय का चम्मच मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। अब इसमें मैं पिसी हुई काली मिर्च ऐड कर रही हूँ, वो भी एक चौथाई चाय का चम्मच मैंने इसमें ऐड किया है। इसके अलावा इसमें और कोई भी मसाला ऐड नहीं होगा। आप लोग देख सकते हैं ये सलाद के पत्ते और बंद गोभी ये मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसको मिक्स कर दूँगी। ये देखिए इसको अच्छी तरह से मिक्स करके मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। नमक, काली मिर्च, मायोनीज़, बंद गोभी और सलाद के पत्ते, ये मैं इस बाउल में मिक्सिंग कर रही हूँ।
ये बनकर रेडी हो चुकी है, आप लोग देख सकते हैं। इसमें मज़ीद कोई भी मसाला ऐड नहीं किया मैंने। अब ये shami kabab है जो कि मैं पहले बता चुकी हूँ, इसकी रेसिपी मैं आप लोगों को पहले दे चुकी हूँ। अब इसको फ्राई करूँगी। ये देखिए ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, इसमें मैं फ्राई कर रही हूँ shami kabab. अंडे में डिप करके मैं इसको फ्राई करूँगी। पहले मैं तमाम चीज़ें रेडी करके रख लूँगी। ये तकरीबन चार से पाँच मिनट में ये बनकर रेडी हो जाएंगे, क्योंकि ये मैंने अभी फ्रेश बनाए हैं बर्गर के लिए। shami kabab का साइज़ आप लोग देख सकते हैं, चपली kabab की तरह मैंने इसका shami kabab का साइज़ रखा है। ये देखिए ये बनकर रेडी हो गए हैं। इसको भी मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए अब मैं आपको अंडे की रेसिपी दे रही हूँ, साथ ही बता रही हूँ। ये देखिए अंडा है मेरे पास एक अदद, इसी में मैं नमक ऐड कर रही हूँ, साथ ही मैं, मैं इसमें काली मिर्च पीसी हुई ऐड कर रही हूँ। दोनों ही मैंने एक एक चुटकी तकरीबन ली है। अब इसमें मैं उबला हुआ चिकन जो कि मैंने आपको बताया मैंने नमक डाल के वो उबाल लिया था, वो इसमें ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छी तरह से मैं मिक्स कर लूँगी। एक अंडा है, इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। तवा हमारा गर्म हो चुका है, इसमें मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी। अब इस पर मैं अंडा फ्राई करूँगी। इसको मैं सारा ग्रीस कर लेती हूँ। ये देखिए इस पर मैं अंडा डाल चुकी हुई हूँ। इसको मैं टर्न कर लूँगी। ये इंशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार बनेंगे, आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये इस तरह बिल्कुल गोल्डन कलर का हो जाएगा और हंसता हो जाएगा। इसी तरह मैंने मज़ीद दूसरा अंडा भी इसी तरह तैयार कर लूँगी। आप लोग देख सकते हैं चिकन अंडे के साथ ही पकेगा, क्योंकि चिकन ऑलरेडी हमारा डन हो चुका हुआ है। ये देखिए अंडा भी बनकर रेडी हो चुका है। अब मैं बर्गर जो से है वो गरम करूँगी। ये देखिए थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा कर मैं इसको अच्छी तरह से इसको थोड़ी देर के लिए आप लोग देख सकते हैं। ये मैंने टर्न किया, ये गोल्डन हो चुका हुआ है। अब मैं आपको बर्गर बनाने का तरीका बता रही हूँ। सबसे पहले मैंने इस पर थोड़ी सी मायोनीज़ डाली है। इसको किसी भी चम्मच की मदद से आप लोग सारा रब कर लें। ये देखिए, ये मायोनीज़ लग चुकी है। अब इस पर मैं shami kabab रखूँगी। ये देखिए shami kabab का साइज़। अब इस पर अंडा। इसके अलावा मैंने आप लोगों को बंद गोभी और मायोनीज़, नमक, काली मिर्च ये बनाना पहले स्टार्ट में सिखा दी थी, वो मैंने इस पर ऐड किया है। देखें, अब इसको मैं कवर कर दूँगी। केचप लगा रही हूँ। ये देखिए, आप चाहें तो सलाद का पत्ता भी रख सकते हैं। ये बर्गर बनकर रेडी हो चुका हुआ है। इसकी कटिंग करके मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह से इसकी लुक। इसी तरह मैं मज़ीद बनाऊंगी और आप लोगों को इसकी फ़ाइनल लुक दिखाऊंगी। ये बहुत ही इंशाल्लाह मज़ेदार बनेंगे। आप लोग मेरी रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई किया करें, मुझे कमेंट्स में बताया करें और मेरी वीडियोस को लाइक किया करें, शेयर किया करें ताकि मैं आप लोगों को मज़ीद नई से नई अच्छी से अच्छी रेसिपीज़ दे सकूं। ये देखिए, ये इसकी फ़ाइनल लुक मैंने आप लोगों को इस तरह भी दिखा दिया है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करें, आपके बच्चों को भी ये ज़रूर पसंद आएंगे इंशाअल्लाह। अब हम मिलेंगे नई रेसिपी के साथ और इस दुआ के साथ आप लोग जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला सब पर अपना रहम करे, करम करे। अल्लाह हाफिज़।
Like and subscribe my channel and press the bell icon.